सर्दियों में मटर बड़े अच्छे आते हैं दोस्तों, मटर के कुछ भी बनाइए बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो आज हम बनाएँगे बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल मटर पनीर, वो भी पंद्रह मिनट में। तो वीडियो को पूरा देखिए, इसकी बिल्कुल मत करिएगा। संध्या जी किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों फटाफट रेसिपी शुरू करते हैं। एक पैन में थोड़ा पानी, मटर डाल के और नमक डाल के उबलने के लिए रख दिया है मैंने। और चलिए इसे हम दूसरे गैस पे उबालेंगे, पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं उबालेंगे। और इस गैस पे रखेंगे हम कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। आप जो भी घर में इस्तेमाल करते हैं तेल, उसका ही इस्तेमाल करिए। और जैसे तेल थोड़ा गर्म हो जाता है, इसमें डालेंगे हम थोड़े से खड़े मसाले, जैसे कि आप देख रहे हैं तेज़पत्ता, जीरा, एक बड़ी इलायची कूट के डाला है मैंने और एक दालचीनी का टुकड़ा है। और ये जैसे थोड़ा सा भुन जाता है तो इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा हींग। हींग बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों। उसके बाद हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज और चलिए एक मिनट तक भून लेंगे। जैसे ये गुलाबी हो जाएगा तो इसमें डालेंगे हम अदरक और लहसुन का पेस्ट और इसको भी डाल के एक मिनट तक भून लेंगे ताकि अदरक और लहसुन का जो कच्चापन है निकल जाए। बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है दोस्तों। अब डालेंगे हम इसमें कटा हुआ टमाटर। टमाटर डाल के भी दो मिनट तक भून लेंगे ताकि प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन अच्छे से पक जाए। और चलिए इसमें डालेंगे हम मसाले। आधा चम्मच हल्दी डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा देगी मिर्च भी डालेंगे। और चलिए इन सबको अच्छे से हम मिला लेते हैं। आज दोस्तों हम पीस कर ग्रेवी नहीं बना रहे हैं, ऐसे ही ग्रेवी बना रहे हैं, मिक्सर का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। और देखिए बहुत ही बढ़िया बन जाता है, ढक के दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। और तब तक हमारा मटर भी उबल गया है, तो चलिए गैस को बंद कर देते हैं और ठंडा होने देते हैं थोड़ा सा। और ये देखिए तीन मिनट हो गया है, ग्रेवी हमारी बन चुकी है। और चलिए अब इस चम्मच का इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो जो मसाले लगे हैं हटा देते हैं। अब हम इस चम्मच का इस्तेमाल करेंगे करची का, तो इससे हम दबाते हुए इसको मिला लेंगे इस तरीक़ा से मैश करते हुए, ताकि जो टमाटर और प्याज है अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए कितना बढ़िया ग्रेवी बन गया है दोस्तों, बिना मिक्सर के इस्तेमाल किए हुए। तो मसाले अच्छे से भुन गए हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं कि साइड साइड से तेल छोड़ रहा है, तो मसाले बढ़िया से भुन गए हैं। अब डालेंगे हम मटर, पानी के साथ ही मटर को डाल देंगे। और चलिए इसको अच्छे से मिला लेते हैं। तेज़पत्ता को निकाल देते हैं दोस्तों, क्योंकि हमें फ्लेवर चाहिए था सब्ज़ी में, वो आ गया है।
तो चलिए अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, क्योंकि नमक का थोड़ा ध्यान रखेंगे। मटर में भी पहले नमक डाला है मैंने और इसे हम चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। और करीब चार मिनट हो गए हैं और ये लीजिए मटर हमारा अच्छे से पक चुका है। ग्रेवी भी बहुत बढ़िया बन गई है दोस्तों, बिना पीसे हुए। तो चलिए अब इसमें डालेंगे हम धनिया का पत्ता और पनीर। तो पनीर को पहले ही काट के रखा है मैंने। धनिया पत्ता डालेंगे और चारों तरफ से फैलाते हुए पनीर डाल देंगे और चलिए गर्मा गर्म सर्व करते हैं। पूड़ी, रोटी, पराठा जिसके साथ मन करे सर्व करिए दोस्तों, बहुत टेस्टी लगता है। तो फटाफट कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो खुश रहिए और स्वस्थ रहिए।